Good morning students, welcome to my class. Uh, in the previous class we discussed about uh, IMG tag और alternative attribute. तो जहाँ पे कैसे alternate attribute को यूज़ किया जाता है, ठीक है। एंड जो IMG tag है तो उसका काम क्या है, कोई कोई भी अगर इमेज को इंसर्ट करना है तो हम लोग को IMG tag को यूज़ करना होगा, ठीक है। तो SRC tag का मतलब क्या होता है, सोर्स, ठीक है, जहाँ से हम लोग इमेज ले रहे हैं उसका सोर्स उसका सोर्स जो पाथ है उसको हम लोग को इंसर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, जो हम लोग का नोटपैड में। तो यही सब हम लोग ने लास्ट क्लास में सीखा था। तो इन this class हम लोग सीखेंगे अलाइनमेंट एट्रीब्यूट के बारे में। तो ALIGN अलाइनमेंट क्या होता है और अलाइनमेंट को क्यों यूज किया जाता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो बेसिकली जो अलाइनमेंट एट्रीब्यूट है, ठीक है, तो इसको क्यों यूज किया जाता है, because images में ALIGN करने के लिए, ठीक है। जो भी हम लोग का इमेजेस होगा वो कहाँ पे ALIGN होगा, इसके लिए इसको यूज किया जाता है, ठीक है। सो ये है alignment attribute. You can align the images with the help of align attribute. The align attribute behaves differently with the inline and inline and floating images, ठीक है। जो हम लोग का ALIGN ATTRIBUTE है वो inline and floating images images दोनों में काम आता है, ठीक है, डिफरेंटली। तो इनलाइन इमेजेस का मतलब क्या होता है, जो भी इमेजेस हम लोग टेक्स्ट के बीच में लिखेंगे, ठीक है ना। और फ्लोटिंग का मतलब क्या होता है, वो टेक्स्ट साइड में रहेगा और इमेजेस साइड में रहेगा, ठीक है। तो देखेंगे इसके बारे में नेक्स्ट सेशन में। तो अलाइनमेंट अलाइनिंग इनलाइन इमेजेस, ठीक है, there are different types of aligning in inline images. इसका मतलब क्या है, inline images are place in the middle of the line of the text, ठीक है, वो टेक्स्ट के बीच में उसको इंसर्ट किया जाता है, ठीक है। We can align inline images in three different styles. The first is align top. It will align the top of the images with the top edge of the tallest character in the current line of text. If there are no other images in the current line, the top of the image is aligned with the top of the text, ठीक है। टेक्स्ट के टेक्स्ट भी ऊपर में जाएगा और जो भी इमेज है वो भी ऊपर में आएगा, ठीक है। हम लोग देखेंगे इसके बारे में। नेक्स्ट ALIGN मिडिल। मिडिल का मतलब क्या, अगर अलाइनमेंट मिडिल करेंगे हम लोग, हाँ, तो क्या होगा, it will align the middle of the images with the middle of the line of the text, ठीक है। जो टेक्स्ट होगा वो भी मिडिल में होगा, ठीक है, मतलब जो इमेज होगा इमेज के साथ साथ टेक्स्ट भी मिडिल में होगा, देखना। अलाइनमेंट बॉटम, इसका मतलब क्या है, जो भी टेक्स्ट होगा वो बॉटम में रहेगा एकदम नीचे। तो this is the default behaviour in which the bottom of an image will ALIGN the bottom of the line of the text, ठीक है। तो ये एक डिफॉल्ट है, ठीक है। अगर कुछ अलाइनमेंट नहीं करोगे तो ये बॉटम ऑटोमेटिकली होगा, ठीक है। और ये मोजिला फायरफॉक्स में दिया हुआ है, लेकिन मैंने उतना डिफरेंस नहीं देखा। फिर भी <clears throat> मोजिला फायरफॉक्स में क्या है, Mozilla Firefox and Internet Explorer में क्या होता है, जो मिडिल एलिमेंट होता है, middle alignment value differently. Mozilla aligns the middle of the images with the baseline of the text, whereas Internet Explorer aligns the middle of the text with the middle of the tallest item in the current file, current line. ये मतलब आ, तुमको आ, पता नहीं चलेगा इतना डिफरेंस, मतलब पता नहीं चलता है उतना, पता मैंने करके देखा है उतना पता नहीं चलता है, ठीक है। दिखने में एक ही एक ही जैसा लगता है। <clears throat> तो ठीक है, चलो फिर हम लोग देख लेते हैं इसको प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं क्या है।
तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी इसका कोडिंग करके रख दिया है, ठीक है। ये हम लोग का कोडिंग है, मैंने ऑलरेडी टाइम को सेव करने के लिए कोडिंग ऑलरेडी करके रख दिया है। H T M L head title align aligning images का टाइटल है, हेड को क्लोज किया, उसके बाद बीजी कलर खाकी, ठीक है, ये खाकी कलर है। उसके बाद बोल्ड टेक को यूज किया, font size four, colour blue, grinning face, ठीक है, ये ग्रीनिंग फेस है ब्लू। तो I M G source imaging green P N G, ये जो सोर्स है, ठीक है, ये सोर्स का नाम है, ये जो पिक्चर्स का नाम, सो इमेजेस का नाम ऑन उसका टाइप पीएनजी टाइप है, ठीक है। अलाइनमेंट टॉप में ALIGN किया उसको, उसके बाद यहाँ पे this emoji depicts the users in very good mood, temper and is temper and is laughing cheerfully, ठीक है। उसके बाद लाइन को ब्रेक किया, देन हॉरिजॉन्टल एक लाइन को यहाँ पे ड्रॉ किया, ठीक है, देखो यहाँ पे। उसके बाद फिर से इसको स्टार्ट किया, face with tears of joy same, उसके बाद फिर से यहाँ पे एस्टोनिश फेस, ठीक है। तो चलिए उसको प्रैक्टिकली हम लोग करके देख लेते हैं, ऑलरेडी मैंने करके रख दिया है, जस्ट हम लोग उसको रन करना है, ठीक है। तो चलो इस यहाँ पे मैंने ऑलरेडी करके रख दिया है, तो इसको अभी मैं गूगल क्रोम में रन करूंगा, view current file in Google Chrome, ठीक है। देखो तो आ, देखो यहाँ पे जो मैंने टॉप में किया था ग्रीनिंग फेस, देखो यहाँ पे जो ये जो टेक्स्ट टैग या एक्चुअली ये जो टेक्स्ट के हिसाब से ये टेक्स्ट जो है वो ऊपर में चला गया, देखो पूरा टेक्स्ट ऊपर में चला गया, ये सुन लो, हाँ। तो सेम यहाँ पे देखो मिडिल में क्या है, पूरा टेक्स्ट मिडिल में है, ठीक है। टेक्स्ट के बीच में हम लोग ने, मतलब ये टेक्स्ट के बीच में टेक्स्ट को मतलब इंक्लूड करता है, ठीक है। और टेक्स्ट को जहां तुम लिखोगे अलाइनमेंट, और जो टेक्स्ट होगा वो अलाइनमेंट वहां पे होगा। तो ये टेक्स्ट देखो मिडिल में अलाइनमेंट हुआ, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये जो टेक्स्ट है वो एकदम नीचे अलाइनमेंट हुआ, समझ में आया कि नहीं, क्योंकि हमने बॉटम यहाँ पे लिखा था, ठीक है। तो एकदम सिंपल है। तो आ, फिर भी मैं यहाँ पे मोजिला में भी आ, एक बार मैं यहाँ पे रन करूंगा तो कोई डिफरेंस मुझे नहीं दिख रहा है, ठीक है। अगर तुम लोग कुछ दिख रहा है तो मुझे बोलना, ठीक है। तो मैं अभी फायरफॉक्स में इसको रन करूंगा तो मुझे उतना डिफरेंस नहीं दिख रहा है। ये फायरफॉक्स सेम ही है, ठीक है। फायरफॉक्स में भी रन किया मैंने, grinning face, tears with free with tears of joy, astonish face, ठीक है। कुछ डिफरेंस नहीं मिला मुझे उतना। Next view view current file in Internet Explorer, यहाँ पे भी मैंने रन किया है तो यहाँ पे भी मुझे उतना डिफरेंस नहीं मिला, ठीक है। तुम लोग मुझे बोलना क्या डिफरेंस मिलता है, ठीक है। ओके चलो, तो ये हो गया हम लोग का। तो नेक्स्ट क्या है हम लोग का, नेक्स्ट जो हम लोग का टॉपिक है that is called floating images, ठीक है। कैसे हम लोग फ्लोटिंग इमेजेस को हम लोग ऐड कर सकते हैं, ठीक है।
तो एलाइनिंग फ्लोटिंग इमेजेस का मतलब क्या है? Floating images make the text to wrap around the images, ठीक है। Images can either be left aligned और right aligned. The paragraph will flow around the images for several lines if the images is large, ठीक है। तो यहाँ पे टेक्स्ट मतलब जो भी टेक्स्ट हम लोग लिखेंगे वो इमेजेस के बीच में नहीं आएगा, ठीक है, ये फ्लोटिंग होगा। मतलब अगर इमेजेस बड़ा होगा तो पैराग्राफ बहुत ज्यादा, पैराग्राफ, पैराग्राफ भी मतलब ऐसे ALIGN होगा, मतलब समझ में आया कि नहीं। तो सपोज यहाँ पे मैंने लेफ्ट साइड में मैंने इमेजेस को यहाँ पे किया, तो देखो यहाँ पे अच्छे से एक पैराग्राफ जैसा बन गया है, येस और नो, समझ में आया कि नहीं। मतलब यहाँ पे ओवरराइड नहीं होगा, समझ में आया कि नहीं। फ्लोटिंग इमेजेस मतलब मैंने इमेजेस को यहाँ पे ऊपर लाके यहाँ पे रख दिया है, तो यहाँ पे जो टेक्स्ट था वो यहाँ इस साइड में आ गया है, ठीक है, और यहाँ पे एक स्पेस को ऑक्यूपाई किया है, ठीक है। देखो मतलब मैंने इमेजेस को यहाँ पे इंसर्ट किया और जो टेक्स्ट यहाँ पे होना चाहिए था, ये टेक्स्ट तो ऐसे होना चाहिए था ना, लेकिन ये क्या हुआ, कॉम्प्रेस होकर इस साइड में आ गया, ठीक है। तो that is called floating images. तो चलिए थोड़ा पढ़ लेते हैं। हाँ, ALIGN, ALIGN लेफ्ट अगर करोगे it will place the images against the left margin. तो अगेंस्ट द लेफ्ट मार्जिन मतलब इमेजेस क्या होगा, अगेंस्ट द लेफ्ट मार्जिन यहाँ पे आ गया, ठीक है। अगर तुम राइट करोगे it will place the images against the right margin, तो अगर राइट लिखोगे तो इमेजेस इस साइड में आएगा, ओके। तो यहाँ पे लिखा देखो body busy colour light yellow text blue, उसके बाद, अ, CENTER में लिखा, क्या लिखा, H one font, H one font colour ice stupa, ice stupa लिखा, ये आइस स्टूपा इसके बारे में लिखा थोड़ा बहुत। उसके बाद I M G असर से आइस स्टूपा वन, ये इमेजेस को, अ, मतलब, अ, इसको इंसर्ट किया, ठीक है। अलाइनमेंट राइट, ठीक है, इसको राइट साइड में ALIGN किया, right, it will place the against, against the right margin, place, it will place the image against the right margin, हाँ हाँ, right margin, against the right margin, ठीक है, हाँ, इसको प्लेस किया, राइट साइड में प्लेस किया, वेरी गुड। तो आइस स्टूपा के बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन लिखा, place against the left margin. अच्छा यहाँ पे थोड़ा गलत, मतलब यहाँ पे थोड़ा, it will place the image against the left margin, तो लेफ्ट मार्जिन का अगेंस्ट, तो लेफ्ट मार्जिन कौन सा होगा, ये वाला होगा, ठीक है। तो अगेंस्ट द लेफ्ट मार्जिन, अच्छा ठीक है ठीक है, अच्छा लेफ्ट मार्जिन मतलब जो मार्जिन के सामने होगा, ठीक है, अगेंस्ट द लेफ्ट मार्जिन। तो it will place the images against the right margin, मतलब यहाँ पे जो मार्जिन होगा उसका अगेंस्ट, मतलब उसका सामने होगा, समझ में आया कि नहीं, against the right margin, okay. तो यहाँ पे राइट लिखा मतलब क्या हुआ, अगेंस्ट द राइट मार्जिन, ठीक है, समझ में आया कि नहीं। मतलब यहाँ पे जो राइट मार्जिन, राइट लिखा मतलब क्या, अलाइनमेंट, मतलब यहाँ पे जो ये मार्जिन है राइट, ठीक है, इसका अगेंस्ट में हुआ, ये पिक्चर इसका अगेंस्ट में है, ठीक है, ओके वेरी गुड।
तो यही है, करके देखना, ठीक है। इस, ये तुम लोग का असाइनमेंट होगा, तुम लोग उसको खुद से करो और मुझे सेंड करो उसका जो एच टी एम एल फाइल है, ठीक है। नेक्स्ट, अगर हो नहीं पाता है तो डेफिनेटली मैं करके दूंगा, तो ये इसको करके देखो। उसके बाद है सेंटरिंग एंड इमेज, जो इमेज है उसको CENTER में प्लेस करना। The align attribute can not be use to centre align the images horizontally. ये हॉरिजॉन्टली प्लेस कभी भी नहीं होगा, ठीक है, अगर तुम ALIGN ATTRIBUTE को यूज करोगे, ठीक है। अगर किसी, अ, अ, इमेजेस को प्लेस करना है हॉरिजॉन्टली CENTER में, तो तुमको CENTER इमेज, CENTER जो ये टैग है उसको, एट्रीब्यूट है उसको यूज करना पड़ेगा। The middle value of align attribute center aligns the images vertically with the current line but not horizontally. वो वर्टिकली ALIGN करेगा बट हॉरिजॉन्टली ALIGN नहीं करेगा। It can be done by using the center element. The following code explain its uses. Okay, तो देखो यहाँ पे CENTER को यूज किया, अ, यहाँ पे ALIGN देखो CENTER में किया, मतलब ये जो इमेज होगा वो CENTER में रहेगा, ठीक है। और, अ, ALIGN क्या होगा, अलाइनमेंट ऊपर में, टॉप, टॉप के साइड में, मतलब ये तो स्ट्रेस होगा थोड़ा बहुत, मतलब इसको स्ट्रेस किया ना पिक्चर्स, मतलब ये जो इमेज है ये थोड़ा क्या इमेज, हॉरिजॉन्टल इमेज है, ठीक है। ये दिखने में एक हॉरिजॉन्टल इमेज है, जैसे हम लोग का लैपटॉप का स्क्रीन हॉरिजॉन्टल है ना, उस टाइप का इमेज है, ठीक है। अगर तुम उसमें CENTER, CENTER को यूज नहीं करोगे तो वो दिखने में थोड़ा अलग से हो जाएगा, ठीक है। तो इसको, अ, CENTER में इसलिए किया कि वो अच्छे से फिट हो जाए, ठीक है। और अलाइनमेंट कहाँ पे किया, थोड़ा टॉप साइड में किया, ठीक है, अलाइनमेंट टॉप। अगर इसका साइज थोड़ा स्मॉल होगा तो वो टॉप के साइड में रहेगा, समझ में आया कि नहीं, वो ऊपर साइड में रहेगा। तो ये है border. By default an image has no border, ये BORDER ATTRIBUTE, बाय डिफॉल्ट कोई इमेज का BORDER नहीं होता है, ठीक है। But you can add border around the images by using the border attribute. It accepts value in the terms of pixels, ठीक है। जो भी BORDER होगा, ठीक है, 1 2 3 4 इस हिसाब से तुम इसको यूज कर सकते हो, ठीक है। ये पिक्सल के हिसाब से आएगा। 1 करोगे तो स्मॉल सा एक पिक्सल होगा, लाइन होगा। 2 करोगे थोड़ा ज्यादा होगा, 3 करोगे थोड़ा और ज्यादा होगा, 4 करोगे, 5 करोगे थोड़ा ज्यादा बड़ा होगा, ठीक है, उसका BORDER. तो यहाँ पे देखो BORDER को यूज किया, BORDER is equal to 5, देखो राइट इसे पूरा BORDER हो गया, ये no, okay. Next, uh, height and width, definitely यहाँ पे कोई जो भी इमेज है उसका HEIGHT AND WIDTH को तुम चेंज कर सकते हो, okay, according to your wish तुम उसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। तुमको जैसा चाहिए तुम उसका HEIGHT AND WIDTH उसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। Attribute specifies the height and width of the image respectively either in the front of the integer or percentage value. Percentage भी दे, दे सकते हो और यहाँ पे इंटीजर वैल्यू भी तुम पुट कर सकते हो। देखो यहाँ पे, आ, यहाँ पे इमेज है, इमेज एसआरसी, ठीक है, इमेज को पाथ, इमेज का जो पाथ है उसको इंक्लूड किया, उसके बाद कैमल डॉट जेपीजी, हाइट कितना दिया 70, उसके बाद यहाँ पे विड्थ कितना 70, ठीक है। देखो यहाँ पे इमेजेस का जो हाइट, हाइट कितना है, हाइट भी 70 है, ठीक है, और उसका विड्थ भी 70 है, देखो, ओके, बहुत ही इजी है।
तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, we should always try to specify the height and width attribute of the images so that the browser can reserve the space for the images when the page is loaded. Without this attribute the page layout will change during loading. Okay, हाँ, हमेशा uh, जो HEIGHT AND WIDTH है हमेशा यूज करो, तभी क्या होगा, जो तुम्हारा स्पेस है वो ब्राउजर का, ब्राउजर में भी लोड नहीं पड़ेगा, ठीक है। एक पर्टिकुलर स्पेस, मतलब देखो हर डिफरेंट डिफरेंट ब्राउजर का डिफरेंट डिफरेंट थोड़ा अलग अलग होता है, ठीक है। किसी ब्राउजर में थोड़ा ज़्यादा बड़ा होगा, ठीक है, किसी ब्राउजर में थोड़ा स्मॉल होगा, तो अलग अलग होगा, ठीक है। और लोडिंग के टाइम में भी क्या होता है, लोड होने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, ठीक है, क्योंकि उसका साइज बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इसलिए हमेशा उसका विड्थ एंड हाइट को थोड़ा मेंशन करो, ठीक है, हमेशा। Downloading large images with the height and width attribute forces a user download to large images even if it looks small on the pages. To avoid this, rescale the images with a program before using on a page. तो हमेशा, क्योंकि कभी भी अगर डाउनलोड करोगे उस इमेज को तो क्या होगा, उसका साइज वही बड़ा होगा, मतलब बड़ा साइज होगा जो तुमने मतलब तुमने इंसर्ट किया था। तो हमेशा उसका HEIGHT AND WIDTH को इसलिए यूज करो कि कोई अगर डाउनलोड करेगा तो डेफिनेटली वो एक पर्टिकुलरली एक एफिशिएंट साइज को वो डाउनलोड करेगा। समझ में आएगी नहीं? तो आज के लिए इतना ही। Thank you all of you, have a great day, thank you.